Kejriwal जी के बाहर आते ही राजनीति शुरू हो गई। bjp ने इस्तीफा मांग लिया है तो Kejriwal की पत्नी कह रही हैं, सुनीता Kejriwal जी कह रही है कि Modi जी के जो भी षड्यंत्र था उस पर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने आज जो टिप्पणी दी है वो टिप्पणी के बाद पानी फिर चुका है Modi जी के षड्यंत्र के ऊपर। क्या बोलेंगे?
नहीं, देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने कोई सरकार के लिए टिप्पणी नहीं की। सरकार के लिए केवल इतना कहा, वहाँ कोर्ट में मैं था, कि आप पिंजड़े में बंद व्यवस्था से ऊपर उठिए, आप सिद्ध करिए अपने को। दिल्ली की जनता के लिए उतना खुशी नहीं इससे मिल पा रही है, उनकी निजी खुशी है, जरूरी है और अवधारणा भी है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा भी है, bail is rule, jail is exception. लेकिन हाँ, इससे ये सिद्ध हो गया कुछ चार्जेस गंभीर हैं, जिसकी वजह से माननीय सर्वोच्च न्यायालय को नहीं लगा कि इतने महीनों की जांच के बाद, इतने महीने जेल में रहने के बाद, इतनी कोर्टों में ट्रायल और सब कुछ चल रहा है लगातार, क्योंकि हर दिन काम हुआ, उसके बाद भी Arvind Kejriwal जी इतने निर्दोष हैं कि वो मुख्यमंत्री ऑफिस जाके दिल्ली की जनता के काम कर सकें एज ए चीफ मिनिस्टर। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय को ऐसा नहीं लगा, इसीलिए उन्होंने कंडीशनल बेल दी। शर्तें बहुत कठोर हैं, ऐसी शर्तें बहुत कम अवसर पर मिली हैं, ऐसी शर्तें जनरली माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने प्रदेश के चुने हुए संवैधानिक पद पर बैठे हुए मुख्यमंत्री के लिए नहीं दी हैं, जिसमें मुख्यमंत्री ऑफिस ही नहीं जा सकते, मुख्यमंत्री किसी फाइल पे साइन नहीं कर सकते, मुख्यमंत्री अपने केस की सफाई नहीं दे सकते, अपने केस के बारे में नहीं बोल सकते, गवाह से नहीं मिलेंगे, गवाह से, ये तो जनरली होता है कि कंडीशंस होती हैं कि गवाह से नहीं मिलेंगे, किसी को वो नहीं करेंगे, प्रलोभित नहीं करेंगे और अपने हक में मोड़ने के लिए नहीं कहेंगे, जांच एजेंसियों को सहयोग करेंगे, कोर्ट में जाएंगे, ऑनरेबल कोर्ट में लगातार जाएंगे, ये तो सब चीज़ें हैं। तो इसका मतलब उन्होंने हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को भी चेताया है, जगाया है। और ऐसा पहली बार नहीं बोला cbi के लिए, किसी केस में बोला हो। समय समय पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय बैलेंस बनाने के लिए अपनी जांच एजेंसियों को भी टाइट रखता है, उन पर भी उनको
और ये जो Modi जी के षड्यंत्र पे पानी फेर दिया इस बार,
नहीं, ये तो Modi जी का क्या इसमें, दिल्ली की जनता Modi को सबसे अधिक प्यार करती है। देखिए, मध्य प्रदेश से फुल सीट आई, राजस्थान से आई, या राजस्थान से लोकसभा की सीटों के बाद उड़ीसा से आई फुल सारी सीटें। दिल्ली तो पूरी रात दे रही, पिछली बार भी दिया, अब की बार भी दिया, तीनों बार दिल्ली दे रही है। Modi जी को दिल्ली से अधिक कौन प्यार करता है? दिल्ली की जनता दोनों तरफ वोट ईवीएम दबाना जानती है। दिल्ली की जनता पे आप ईवीएम का आरोप नहीं लगा सकते। एमएलए में Kejriwal की झाड़ू दबाई जाती है तो वहीं लोकसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए कमल के फूल का बटन दबाया जाता है ईवीएम में, और साथ की सातों लोकसभा सीटें दी। तो दिल्ली की जनता तो Modi की दीवानी है। तो अब उन्हें अपने राज्य की, देखिए लोकसभा के चुनाव हो गए और वो बाहर भी थे, ऐसा भी नहीं था अंदर नहीं, अंदर ही थे, बाहर भी थे, तो उन्हें तो नहीं समर्थन दिया, एक भी सीट नहीं दिया। आदरणीय narendra modi जी की राष्ट्रीय नीति, देशव्यापी नीति, देश के लिए जो काम करते हैं राष्ट्र के लिए, वो उससे प्रभावित है।
सवाल रहेगा सर, Kejriwal जी की जो छवि थी कि दिल्ली का कट्टर ईमानदार, दिल्ली का बेटा मुख्यमंत्री, वो tihar jail में इतने दिन बिताने के बाद अब अब लगता है उस छवि के ऊपर कहीं ना कहीं बट्टा लग चुका है, वो जो आ, साफ छवि और कट्टर ईमानदार की छवि थी कि दिल्ली का बेटा कट्टर ईमानदार।
देखिए, शराब के साथ जो भी लगेगा, शराब खराब थी, शराब खराब है, शराब खराब रहेगी। बेशक आप उसे एट स्टार होटल में पीकर आपको कोई शराबी ना कहे, आपको कहे साहब शौक फरमा रहे हैं, लेकिन शराब शराब। गली के हल्के व्यक्ति को आप शराबी बोल दें, वो बात बेवड़ा बोल दें, लेकिन शराब शराब है। और शराब कभी अच्छी नहीं हो सकती, शराब कभी देश हित नहीं कर सकती, शराब कभी राष्ट्रहित नहीं बना सकती, शराब कभी घरों में प्यार मोहब्बत नहीं ला सकती, शराब कभी स्वास्थ्य के लिए लाभदायक नहीं हो सकती, शराब कभी किडनी लीवर शरीर के लिए नहीं हो सकती, शराब कभी पत्नी को अच्छी आत्मिक शांति नहीं दे सकती, शराब कभी बच्चों को तरक्की नहीं दिला सकती। शराब यदि इतनी खराब है तो एक के साथ एक फ्री देने का मतलब क्या था, कारण क्या था? आपके लिए पॉलिसी धन इकट्ठा करने के लिए, इकोनॉमी रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए आपके पास बहुत चीज़ें हैं, बहुत चीज़ें हैं।
राजस्व इकट्ठा, रेवेन्यू इकट्ठा,
हमारे उद्योगपति बहुत अच्छे काम कर सकते हैं। आप इंडस्ट्री लगवाइए, आप उनके लिए कराते, दूध की इंडस्ट्री लगाओ, एक के साथ एक फ्री दे देते। आप एक पेंसिल के साथ एक पेंसिल बच्चों को देते, एक रबड़ के साथ एक रबड़ देते, एक चप्पल के साथ एक चप्पल फ्री देते, एक शर्ट के साथ एक शर्ट फ्री देती है ना कंपनियाँ, देती हैं एक के साथ एक फ्री। सभी योजनाएं चल रही हैं। तो इन योजनाओं में से आपको शराब के साथ एक के साथ एक, और दिल्ली में इतने शराब के ठेके खोले गए, तमाम विरोध के बाद खोले गए, तमाम पड़ोस के लोगों ने विरोध किया, तमाम रेजिडेंशियल कॉलोनी में खोले गए, तमाम कई तो स्कूलों के पास हैं, मंदिरों के पास हैं, मार्केट में खोले गए। इस तरह से उनका, देखिए, शराब के आप ठेके खोलेंगे तो आपको अस्पताल भी आगे बढ़ाने पड़ेंगे, शराब के आप ठेके खोलेंगे तो आपको थाने भी बढ़ाने पड़ेंगे, शराब के आप ठेके खोलेंगे तो आपको फिर कोर्ट और जेल भी आगे बढ़ानी पड़ेंगी। उसमें से विकृति होती है। आप देखते हैं, हर आरजी कर हॉस्पिटल की बात करें तो शराब पिए हुए, निर्भया के केस में बात करें तो शराब साथ में शामिल थी, और दूसरे केसों की बात करें तो शराब शामिल होती है। शराब, न्यूड फिल्म, सोशल साइट्स का मिसयूज, दुरुपयोग, ये सब चीज़ें शामिल होती हैं। अन्ना जी के आंदोलन में आप साथ रहे, बहुत गर्व की बात है। इस देश ने दूसरा गांधी देखा। मैंने भी महात्मा गांधी को निकट से नहीं देखा, करीब से नहीं देखा, आज वीडियो फोटो और उसी में देख पा रहे हैं, आपने भी नहीं देखा, लेकिन अन्ना जी को आपने पास से देखा, अन्ना जी को रामलीला मैदान में आंदोलन करते देखा, अन्ना जी को आपने बिल्कुल करीब से देखा। हम भी उनके साथ रहे, जंतर मंतर, रामलीला मैदान, सभी जगह arvind kejriwal के नंदनगरी के उसमें धरना प्रदर्शन, भूख हड़ताल करना, सब जगह। वो सुचिता का जीवन था। अन्ना जी ने पहला उनका मंत्र था, पांच मंत्र थे, शराब नहीं होना चाहिए, भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, परिवार नहीं होना चाहिए, जातिवाद नहीं होना चाहिए। तो शराब सबसे पहला था उनका, और उसी से उन्होंने घृणा की, उसी का उन्होंने विरोध किया, उसी के उन्होंने अगेंस्ट चले, क्योंकि वो महात्मा गांधी के सिद्धांतों पर चलते थे। महात्मा गांधी ने भी शराब को सदैव विरोध किया।
बेशक जवाहरलाल नेहरू जी के फोटो सिगरेट के साथ पाए जाते हों, लेकिन Mahatma Gandhi father of nation अगर बने हैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, तो उन्होंने शराब का विरोध किया।
अन्ना के भी शिष्य ने भी, अन्ना के भी शिष्य ने भी शराब का साथ,
बकरी का दूध पीते थे, अन्ना के शिष्य ने शराब का साथ दे दिया, तो भी फिर चीज़ गलत हो जाती है, अधिक समय तक फिर नहीं चलती है। कट्टर, ईमानदार और ये शब्द थोड़े से काल्पनिक लगने लगते हैं कि आपकी क्या ज़रूरत थी शराब पॉलिसी मेकर्स के साथ, उन्हीं के साथ संबंध होना कि कविता और साउथ के जितने लोग बंद हुए और सबकी शराब से जुड़ा हुआ मामला रहा। तो ये एक से एक नीति के रूप में जो जिस समय लोग कोरोना से जूझ रहे थे, कोरोना को फेस कर रहे थे, उस समय आप बैठकर शराब की पॉलिसी बना रहे थे। अंदर लोग अस्पतालों में मर रहे थे, शमशान घाट के बाहर लाइन लगी थी। ये थोड़ी सी हृदय को दुखद घटना होती है। अन्य कार्य की तो चलो किसी में अच्छाई है, किसी में बुराई है। manish sisodia जी ने स्कूलों के लिए अच्छी व्यवस्था की, इसको कोई मना नहीं करता। शिक्षा व्यवस्था को उठाने के लिए काम किया, बहुत उन स्कूलों को, विद्यालयों को उठा, बिल्डिंग तो शीला दीक्षित की बनाई हुई है, बिल्डिंग ऐसी नहीं कोई बन गई इतने दिनों में, लेकिन स्कूलों की व्यवस्था को अच्छा बनाने का काम किया और बढ़िया काम किया, तो उन्होंने किया काम। लेकिन अब वो चीज़ें आरोप प्रत्यारोप और सब कुछ आगे चला है। निर्भया आंदोलन से बनी हुई सरकार, बनी हुई पार्टी, बाद में खुद भी उनके लोगों पर महिलाओं के उत्पीड़न, मुख्यमंत्री जी के निवास में महिला की पिटाई और ये सब चीज़ें भी महिला आयोग की
कहीं ना कहीं छवि को बट्टा लगा है उनके
थोड़ा सा डाउनफॉल हो जाता है। अब वो उनका आना सुखद है, एक माता पिता के लिए तो सुखद है, माता पिता को एक बेटा चाहिए जो जेल में ना हो, उनके पास हो।
दिल्ली वासी को लिए,
पत्नी को पति चाहिए, बच्चों को भी पिता चाहिए, लेकिन दिल्ली वासियों को एक अच्छा काम करने वाला, तेज तर्रार, हर समय काम आने वाला, जैसा कहा करता था वो, वैसा मुख्यमंत्री चाहिए।
वो कहीं ना कहीं मिसिंग है।
पावरफुल मुख्यमंत्री चाहिए, एक्शन वाला मुख्यमंत्री चाहिए। जो एक फिल्म आई थी, उसमें क्या नाम, जो फिल्म आई थी वो नायक, जिस नायक फिल्म को Arvind Kejriwal जी, मैंने भी देखी थी उनके साथ, उन्होंने देखी थी, स्क्रीनिंग कराई थी, उसको चलवाई, हम सब देखे, सबने देखा था बैठ के, पूरी फिल्म चलाई।
दोनों साथ बैठ के देखा था आपने।
और नायक फिल्म के आधार पर ही Arvind Kejriwal दिल्ली जैसी जन देश की राजधानी के मुख्यमंत्री बने और मुख्यमंत्री बन के उस तरह काम किए। लेकिन अब वो बात नहीं रही, अब चीज़ वो नहीं रही।
अच्छा, जेल से बाहर आने के बाद, तिहाड़ से बाहर आने के बाद उन्होंने जो बोला, आ, रोड शो करने वाले, एक लंबा रोड शो करेंगे अपने घर तक, सिविल लाइंस तक। उन्होंने बोला है कि जो भी इस देश के अंदर देश विरोधी ताकतें हैं उनके खिलाफ मैं लड़ूंगा और मेरे शरीर का एक एक कतरा उन देश विरोधी शक्तियों के लिए लड़ेगा और मेरा जो हौसला है सौ गुना ज़्यादा बढ़ चुका है इतने दिन tihar jail के अंदर रहने के बाद।
हौसला सौ गुना बढ़ गया, Kejriwal जी बोल रहे हैं।
हाँ,
तिहाड़ का असर बढ़ा है,
फिर तो जो लोग कहते हैं लॉरेंस बिश्नोई गलत है, तो फिर तो लॉरेंस बिश्नोई भी जेल से गलत नहीं कहता है कि मैं भी देश का भक्त हूँ, मैं भी भगत सिंह का फोटो लेके चलता हूँ, मैं भी भगत सिंह के जन्मदिन वाले दिन ब्लड डोनेशन करता हूँ, मैं भी भगत सिंह का सिपाही हूँ, मैं भी पंजाब को युवाओं से नशा मुक्त रूप में देखना चाहता हूँ, मैं भी देश की लड़कियाँ जो उन्हें चाहती हैं, देश के लड़के युवा जो उन्हें चाहते हैं वो चाहत कहते हैं। लॉरेंस बिश्नोई का कहना है कि वो महिलाओं का सम्मान करें, रिस्पेक्ट वुमेन, अवॉइड ड्रग्स, ये उनके नारे हैं। तो फिर तो उसे भी इसी तरह की मान्यता देनी चाहिए। जेल कुछ तो है जो जेल से बचते हैं लोग, कुछ तो था जो नौ सम्मन आदरणीय Kejriwal जी ने अवॉइड किए और बड़ी मुश्किल से ही जेल जाते हैं, कुछ तो जेल में होता है ऐसा कारण। लेकिन हाँ, अब उसको दूसरे रूप में कहना तो कोई कहता आधा गिलास खाली है पानी, कोई कहता आधा गिलास भरा हुआ है। जाते हैं तो कहते हैं आधे गिलास खाली है, मतलब जेल जाना ठीक नहीं है। कोर्ट में वकील कहते हैं जेल जाने की क्या ज़रूरत है, जेल में रखने की क्या ज़रूरत है, जेल से निकालिए, बेल दीजिए। अब इतनी बार इनकी बेल लगी नीचे से ऊपर तक। आम जनता आज पूछना चाहती है, हमसे भी कहती है कि सर मेरी तो लगे हुए एसएलपी और मेरी बेल लगे हुए इतने साल बीत गए, माननीय सर्वोच्च न्यायालय को समय नहीं है, इनकी बेल तो रोज़ सुनवाई होती है साहब, इन्हीं की बेल सुनने के लिए सुप्रीम कोर्ट है। तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट की भी उस पर बात आती है। सुप्रीम कोर्ट के लिए तो सभी बराबर शामिल हैं और सभी का खून शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान तो नहीं है। तो ये भी तो बात है, तो उस आधार पर भी लोग कहते हैं। लेकिन जेल तो जेल होती है। अब ठीक है, अच्छी बात है, विपक्ष Tihar जेल का तो तमगा, जेल का तमगा तो बुरा ही होता है।
Tihar जेल का तमगा लग गया उनको।
पहले तो जेल से निकलने के बाद व्यक्ति थोड़ा शर्मिंदा ही रहता था, लेकिन अब परिस्थितियां बदल गई हैं। अब
अच्छा
लेकिन ये परिस्थितियां अच्छा, अगर जेल में रहना मानने लगोगे तो सारे अपराधी अपने को गौरवान्वित महसूस करेंगे। फिर आपको जेल सुधार गृह नहीं, जेल कारागार और सुधार गृह नहीं कहना पड़ेगा, फिर जेल आपको सम्मान गृह करना पड़ेगा, ऑनर प्लेस। यहाँ सम्मानित किया जाता है, जो जेल जाता है तो उसका सम्मान होता है।
आम आदमी पार्टी कहते हैं कि जैसे भगत सिंह जेल गए थे, जैसे राजगुरु सुखदेव जी जेल गए थे, वैसे Kejriwal जी भी देश की आज़ादी के, देश की नई आज़ादी के लिए जेल गए।
नहीं, वो शराब पॉलिसी के लिए थोड़ी गए थे। भगत सिंह जी तो देश की आज़ादी के लिए गए थे, शराब पॉलिसी के लिए थोड़ी गए थे। इस बात के लिए भगत सिंह को जोड़ना गलत है। जेल फिर भी जेल है, राजनीति के कारणों से जेल है। हाँ, एक आईआरएस रहते तो जेल नहीं जाते, लेकिन राजनीति में जब आएंगे और गलत पॉलिसी बनाएंगे तो निश्चित तौर पर ऐसा भी देखने को पाए मिलता।
एक और सवाल रहेगा सर, कुछ महीनों के अंदर, चंद महीनों के अंदर दिल्ली के विधानसभा इलेक्शन आने वाले हैं। अब क्या Kejriwal जी की राहें कितनी मुश्किल रहने वाली, क्योंकि 10 लाख के निजी मुचलके पे अभी उनको जमानत मिली है, अब क्या जो रहने वाला है स्थिति?
जमानत मिलने का मतलब ही है आप निर्दोष नहीं हैं, केवल आपको जमानत दी गई और शर्तें ऐसी दे दी गई हैं जो उनके लिए आगे बहुत राहें कठिन हो गई। शर्त दी गई हैं वो पूरी तरह से, और केस के बारे में ना बोलना, इसका मतलब आप सफाई देने की स्थिति में नहीं हैं, आप सीएम ऑफिस नहीं जाएंगे, इसका मतलब कुछ भी आप करने के उसमें नहीं हैं। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं और जिनकी वजह से उन्हें अब कुछ सोचना पड़ेगा। और निश्चित तौर पर मैं समझता हूँ कुछ दिन में आप दिल्ली में नया मुख्यमंत्री पाएंगे और नया मुख्यमंत्री होगा, aam admi party का ही होगा, उससे जुड़ा ही होगा, लेकिन नया मुख्यमंत्री दिल्ली में आएगा। तो अगर नया मुख्यमंत्री बनाएंगे तो शायद दिल्ली की जनता में फिर भी परिवर्तन आ जाए कि चलो कोई बात नहीं, अब फिर से मुख्यमंत्री मिला है, काम करेगा, अच्छी योजनाएं चलाएगा, अच्छे काम करेगा। आ, लेकिन अब जनता ये चाहती कि उसके काम हो। भाई Kejriwal जी नहीं थे तो राजेंद्र नगर में छात्र के साथ घटना घटी, आईएएस बनने वाला बिजली के खंभे से चिपक गया, मर गया। मुखर्जी नगर में छात्रों को विंडो ऊपर खिड़की से उतरते हुए, कूदते हुए, सीढ़ियों से उतरते देखा गया। ये देश ने देखा है। दिल्ली देश की राजधानी है, मिनी इंडिया है दिल्ली। फिर ऐसे हालातों के बावजूद क्या अब ऐसे मुख्यमंत्री को दिल्ली के लोग मानना चाहेंगे? अब उन्हें क्या करना चाहिए? उन्हें या तो अपनी धर्मपत्नी को उन्हें मुख्यमंत्री बना देना चाहिए।
विश्वास हिला है Kejriwal जी में, क्योंकि आप इतने लोगों से मिलते हैं अपने दिन में, दिल्ली जी, जीवन में, जनता के विश्वास कहीं ना कहीं हिला है जी Kejriwal जी के अंदर।
बहुत से लोग छोड़ के उन्हें चले गए, कितने उनके मंत्री छोड़ के चले गए, कितने लोग पदाधिकारी छोड़ के चले गए, और चुनाव आएगा तो देखना बहुत से छोड़ के जाएंगे लोग चुनाव के समय। haryana में बहुत अच्छी स्थिति में हो सकते थे, लेकिन ना तो उनका congress से गठबंधन हुआ और खुद भी सारी सीटों पर नहीं लड़ रहे हैं। जो haryana, जब पंजाब में सरकार हो जिसकी, तो haryana हिमाचल ऐसे छूट जाए तो ये भी तो दुखद बात है। उनका राजनीतिक बहुत अच्छा विकास हो सकता था। वो कहते ना, तुम तो ठहरे झील के पानी, तुम तो ठहरे झील के पानी, दरिया बनते तो बहुत दूर निकल सकते थे। Arvind Kejriwal जी ठहरे झील के पानी, वो अगर दरिया बनते तो बहुत दूर निकल सकते थे। देश उन्हें चाह रहा था, देश की जनता उन्हें चाह रही थी, इंडी गठबंधन के प्रमुख नेता के रूप में समझ रही थी। लेकिन जो उनकी शराब पॉलिसी कोरोना काल में उन्होंने बनाई, जो भ्रष्टाचार के लिए ही बनाई, पैसा कलेक्शन के लिए ही बनाई, वो पहले आए थे लोगों से इकट्ठा करके और ऐसे करके, एक लेकिन विदेशों से उन्हें बहुत चंदा मिला। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, इस देश की किसी राजनीतिक दल को इतना चंदा नहीं मिला होगा जितना Arvind Kejriwal जी को विदेशों से मिला।
फंडिंग हुई, वो एक अलग बात थी। लेकिन जब अपने लोगों से लेके गोवा जो मनी ट्रेल, जो cbi और ईडी ने मनी ट्रेल की है, वो मनी ट्रेल बिल्कुल सही पाई गई है। और जो मनी ट्रेल गोवा भी गई, वहाँ भी गई, पंजाब भी गई, इस तरह से चुनाव लड़ाना, फिर तो फिर फ़र्क नहीं रह जाता है। फिर तो क्या फ़र्क, फिर तो जैसे लालू यादव जी का जीवन में जब पदों पर तो वो भी रहे, लेकिन लगाना जयललिता जी और इस तरह से जो वो लोग तो फिर भी उनको आज लोग अच्छा कहने लगे हैं कि जयललिता जी रही तमिलनाडु की, जब वो उन पर आरोप लगे तो उन्होंने पद छोड़ दिया, लालू यादव ने भी पद छोड़ दिया, तो वो तो चीज़ें गंभीर थी, लेकिन ये ठीक है जैसा भी जो भी है विषय।
अच्छा, एक एक आखिरी सवाल रहेगा सर, bjp कह रही है कि कुर्सी नहीं छोड़ रहे हैं Kejriwal जी, इतने आरोप लग गए हैं, tihar jail से निकल के आ गए हैं, कुर्सी नहीं छूट रही है Kejriwal जी से।
हाँ, ये तो उनका सत्य कहना है, यही तो बात है। आरोप प्रत्यारोप तो लगते हैं, लेकिन कुर्सी तो सच में नहीं छूट रही है, कुर्सी नहीं छूट रही, और इतनी भी कुर्सी नहीं छूट रही कि अपनी धर्म पत्नी बहुत योग्य है, Kejriwal जी से भी अधिक उनकी पत्नी योग्य हैं।
कुर्सी नहीं छूट
Kejriwal जी तो कई बार आ, आ, बह जाते हैं सवालों में और उसमें, लेकिन आ, सुनीता Kejriwal जी बहुत धीर गंभीर महिला हैं और वो अच्छा नेतृत्व दे सकती हैं। वो एक गृहिणी भी हैं, वो एक महिला भी हैं, वो एक पूर्व अधिकारी भी हैं, वो एक पत्नी भी हैं, वो अपने सास ससुर की बहू भी हैं, वो अपने बच्चों की माँ भी हैं, और इस बीच उन्होंने संभाला है। वो कहते ना, वो पथ क्या पथिक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल न हो। सुनीता Kejriwal जी को राजनीति अभी पिछले दिनों ही संभालने को मिली। वो लोकसभा के चुनाव भी थे, इंडी गठबंधन भी था और अभी भी थे। तो कहते ना, वो पथ क्या पथिक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल न हो, नाविक क्या धैर्य परीक्षा क्या, जब धाराएं प्रतिकूल न हो। सुनीता Kejriwal जी ने उल्टी धाराओं में, विपरीत परिस्थितियों में दिल्ली की जनता के लिए और देश की राजनीति के लिए काम किया है, तो निश्चित तौर पर उन्हें गंभीरता है। उन्हें परसी परसवाई राजनीति नहीं मिली, उन्होंने बहुत अपने आप उसको संभाला है, घर भी देखा है, अपने सास ससुर को देखा है, बच्चों की पढ़ाई भी देखी है, उनका स्वास्थ्य भी देखा है, अपने आंसू भी देखे हैं, क्योंकि पति जब जेल में होता है तो निश्चित तौर पर किसी भी पत्नी के लिए सुखद क्षण नहीं होता है। तो सुनीता Kejriwal ने उन आंसुओं को भी किचन में जाके पोंछा है और सामने मुखर हुई हैं और देश की राजनीति में काम किया है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमें समय।